नमस्कार टीवी नाइन बारत वर्ष के इस मेगा शो में आप सभी का स्वागत है आज के अगर बात की जाए तो आज शो को शुरू करने से पहले ही मैं एलान कर देता हूं कि आज का शो बिलकुल सूपर हिट है आज का शो बिलकुल सूपर हिट है क्योंकि आज मेमान ऐसे है जो सेहत और सियासत दोनों में फिट है चेहरे पर हमेशा ही मुस्कान है कॉंगरिस की पहचान है आखों में चश्मा है जंता में गजब का करिश्मा है युवाओं में उनका जादू जरूर है लेकिन राजिस्थान के जादूगर से थोड़ा दूर है लोग कहते हैं कि अकेले खेल बदल सकते हैं मगर खफा होकर भी खफा नहीं लगते हैं तोडने की हजार कोशिशे हुई लेकिन हर पैतरे का तोड है पार्टी से रिष्टा है जैसे फेविकॉल का जोड है जोर से बताईए हमारे आज के मेमान कौन है कौन है हमारे मेमान जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए देश के बेहद लोग प्रिया राजने का कॉंग्रेस के महा सचेफ क्या इस बाहर कर सकते हैं पासा फलट TV9 के हाई टेक चूडियों में आ चुके हैं सचिन भाइलेट जी स्वागत है आपका सचिन जी स्वागत है हमारे फाइफ एडिटर्स आईए प्लीज प्लीज बेचिन पहले तो आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत आप काफी दूर से आ रहे हैं अपने समय निकाला हमारे लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपका सचिन जी सचिन जी चुनाब का माहौल है प्रधान मंत्री समेद पूरी बीजेपी जोर-शोर से नारा लगा रही है कि अपकी बार चार सोपा आप जमीन का माहौल देख रहे हैं आपका भी अपना अनालिसिस होगा क्या दिख रहा है आपको पब्लिक जो है उसका गेज करना को इतना असान नहीं है और सब प्रफेशनल लोग करते हैं पोलिंग करते हैं अपरिन भोज लेते हैं रुजान माते हैं लेकिन मुझे लगता है कि जनता बहुत समझदार है और अपना मन देती नहीं है 2004 में जब चुना हुए थे तब सब सोच के पैठे थे कि बाचपैजी का आना तै है किसी को डाउट ही नहीं था इंडिया शाइनिंग एक बहुत बड़ा र्याप्र का भ्यान चला था उस समय परणाम बिकुल विप्रीत आये थे और अभी भी आप जिसे कहरे हैं कि बीजेपी दावा कर रही है 200 पार, 300 पार, 400 पार अगर इतना उनमें आत्मश्वास होता खुद के दम पर इतना भूमत पाने का तो वो नाना प्रकार के दलों को निताओं को तोड़ कर जोड़ने की कोशिश नहीं करते एंडिया को रिवाइब नहीं करते मत भूलिए चार साल तक भाजपान ने सिंगल हैंडिली गवर्न किया जब इंडिया अलाइज के गठन हुआ तब उनको लगा कि हमारा वोट परसेंटेज इस अलाइज के सामने बहुत कम है तो उन्होंने एंडिया को दोबारा रिवाइब किया लोगों को जोड़ा, कॉम्परमाइस किया और आज भी वो एक-एक दल, एक-एक निता, एक-एक सीट पर लोगों को जोड़ रहे हैं ये दिखलाता है कि वास्तविक्ता को पहचान रहे हैं और नारा कोई भी दे लेकिन अल्टिमेटली जज तो जनता है और जिसका बटन दवेगा वो ही राज करेगा लेकिन उन्होंने तो एक 400 पार का नारा दे दिया है आप लोगों का नारा क्या है? क्या आकड़ा आप देखने हैं? कोई तो आकड़ा होगा आपका? लेकिन आकड़ा मैं बताता हम आपको जो इंडिया लाइन्स पार्टनर्स हैं एक दो से हमारा गड़वन नहीं हुआ लेकिन जो दो दर्जन पार्टीज हैं उनका वोट शेर अगर आप जोड़िएगा तो लगबख 65 पसंद वोट 2019 में पड़ा है इंडिया लाइन्स पार्टनर की पार्टीज का जो वोट है और बीजेपी एंडिये का जो वोट शेर है वो 35 परसंट है तो आंकर तो ये है अब वो क्या कितना चेंज होगा आने वाले दो-चार हफ्त में ये पप्लिक बताएगी बीजेपी के नारे को एक ही नारा टक कर दे रहा है सोशल मीडिया पर वाइरल है जहां जहां सचिन पाइलेट जाते हैं वहाँ पर युवा नारा लगाते हैं सचिन पाइलेट आई लव यू एक बार दर्शकों को भी हम दिखा देते हैं ज़रा दिखाईए एक बार ज़रा फ्लीज सचिन पाइलेट आई लव यू सचिन पाइलेट आई लव यू यह नारा लग रहा है सचिन जी नहरू जी इंदरा गांधी जी राजीव गांधी जी अटल बिहारी वाचपाई जी नरेंद मोधी जी देश में इतने पॉपलर नेता हुए हैं लेकिन आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि नेता मंच पर हो और आई लव यू के नारे लगाते हैं लेकिन इसको इतना सीरिसली मत लिजेगा आप आपने जोग सुना है यह ठीक है कभी कोई बोल देता होगा लेकिन इको बहुत जादा इसमें ध्यान देन के मैंसा बसा गाता है लेकिन लोग कह रहे हैं कि महंबत की दुकान राहूल जी ने कोला रखी और सामान सचिन जी का वेकिन गुडदार है उन लोगों को अपनी सोच अपनी प्रेट्राइई और एपनी पोलिटिकल आपि अपनी रोड मैब को झता ज जादा हैं उनको बताएंगे उनको आकरशित करेंगे और यहर पार्टी करती है लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि कॉंग्रेस ने हमेशा समय को दिहान में रखते हुए अपने आपको ढाला है और वह काम को आज भी करना पड़ेगा अगर युवाओं की वोट को मैं आकरशित करना है और यह सिर्फ एक एक मैं अकेला या एक दो या पांच नेता नहीं पूरी पार्टी को करना चाहिए और पूरे देश में हम लोग करेंगे अचा भीड की अगर बात की जाए तो राहुल जी की जो भारत जोड़ो यात्रा है उसमें भी भीड दिख रही है लेकिन लोग कहते हैं कि इस से राहुल जी की रखना स्परश्टा से और एस रिस्पॉंसिपल विपक्ष हम लोग विपक्ष में आज हैं तो जवाब देह करना सवाल पूछना पब्लिक इशूस को जनता में उठाना कभी-कभी लोग ध्यान डाइवर्ट करने की बाते करते हैं हम लोगों को मुख दारा में जो जनता से जोड़े मुद्धे हैं महगाई के, बिरोजगारी के, निवेश के, रोजगार के, शिक्षा के, चिकित्सा के, सरकों के इन इशूस को लेकर जाएं उस पर समवाद हो, उसकी रिपोर्ट कार को खंगाला जाए उस पर हम कहें भी किसने कितना काम किया, ultimately पब्लिक जज करेग लेकिन कॉंग्रेस का विपक्ष का इदाइतव है, जिम्यदारी फर्ज बनता है, कि हम पब्लिक इशूस को टेक अप करें, और सरकार को हम हर उस मुद्धे पर कटगरे में खड़ा करें, जो लाइन से हट करें, और यह अकसर हुआ है, मैंने देखा है, जो भाजपा की सरका के ओपर, भावनातक मुद्दों के ओपर, उस से लोगों का ध्यान बटकता है, लेकिन जो मूल भूत इशूस हैं, उनको प्रासंगेक रखना यह विपक्ष की जिम्यदारी है, हमारे एडिटर्स यहाँ पर हैं, सबसे पहले इश्ण जी, आपके सवाल, मेरा तो सवाल सबस के ओड़ते हुए देख लिया, पांस साल पहले मुझे लगता है कि हम सब इस बात से सहमत होंगे, कि राजस्थान का मेंडेट आपके नाम पे मिला था, आपकी मेहनत पे मिला था, आपको बुख्यमंतरी का चहरा रखते हुए मिला था, उसके बाद में भी जिस तरीके की ज जंता को लगता है कि नाइंसाफी आपके साथ में हुई, उसके बाद में भी आपके मन में कोई कड़वाहट नहीं है, ये संभव कैसे है, क्या कारण है, और अगर ये पॉलिटिकल अंडरस्टेंडिंग के साथ में है, तो क्या आपके मन में है जिसमें आपको लगता कि नह उसकी परस्नालिटी क्या है उसका वेक्तित तो कैसा है और वो अपने आपको खिस प्रकार के नेता की रूप में पहचान देना चाहता है कितने पद हैं इस देश में, कितने नेता बने हैं, विधायक, सांचर्द, मंत्री, मुकमद इब्धान मंत्री, कितनों को लोग याद करते हैं, मुझे लगा कि आपने कुछ बातें बोली, मैं उस पर नहीं जाना चाहता हूं, कि मेरा अनुमावी है राजनीत में, मेरे को भी 25 साल होगें करते करते, कि सर पे बर्फ और मुँ में शक्कर, तो बिल्कुल ठंडे दिमाग से मीठा बोल कर अपना काम निकालना चाहिए, और हमारा अल्टिमेट उदेश क्या है, देखिए, पदों पर बहुत से लोग पहुँच जाते हैं, क्या वो कोई इंपक्ट निकरते हैं, लेकिन पबलिक के जहन में, उनके दिल और दिमाग में क्या कोई छाप छोड़ कर जाते हैं, ये सवाल हमें अपने आप से पूछना चाहिए, मैं बहुत बड़े बोलनी बोल रहा हूं, लेकिन मैं है मानता हूं कि अगर हम एक अपने काम से, अपनी सोच से, अ अगर आपके अपने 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 इंबिशन को पूरा करने के लिए, वो भी मैं समझता हूं सही नहीं है तो एक संतुलन होता है, एक inner conscience होता है कि मैं किसली राजनीत में आया हूँ, और राजनीत तो पद पोस्ट तो आती आती रहती है, लेकिन पबलिक से सम्मंद बना रहे, लोग आपके बारे में अच्छी बात सोचें, अच्छी बात कहें, ये एक challenging task है और इसको पूरा करने में लोगों के पूरा जीवन लग जाता है, मड़ी खुब बुदिशा में लगा हूँ, कि सिर पे बर्फ और मुह में शक्तर होनी चाहिए, और यहां पर मुझे मन में आग भी दिखाई दे रहे है, विनोट सर, आपके सवाल, सचिदा, वो बहुदा जी के बारे में कहा जाता कि अगर एक परलल ड्रॉ करना उचित तो नहीं होता, इस नहीं करने चाहिए, लेकिन आज की दिन यह कह सकते हैं कि यू वर दे बेस्ट चीफ मिनिस्टर राजस्तान नेवर हैड और हैजन्ट है अज़ने वाले सब वक्तों में क्या संभावना है एक और आजकल आपके के लिए आप कैमपेंड करेंगे? मैं रिवर्स में शुरू करता हूँ, वैब अफ गहलोत के लिए मैं 100% कैमपेंड करूँगा, पूरी ताकत से कैमपेंड करूँगा, वो मेरी पार्टी का उमीदवार है, वो मैं जब अध्यक्स था, तो मेरे साथ उसको मैंने अपना महास सब्सक्राइब बनाया था और मैंने मिलकर काम भी किया उसके साथ, मेरे और वैब अफ गहलोत की उमर का फरक को एक डिट साल से छोटे मेरे उमर में हो, क्यों नहीं करूँगा पहली बात, जब प्रिश्ली बार वो चुनाव लड़े थे, योदपूर से, मैं प्रदेश का अधर्ष था, नामांगर में ने वरवाया था उनका, और मैंने पूरी ताकत के साथ उनकी पेरवी करी थी दिल्ली के अंदर, तो जो आपका सवाल है, मैंने ख्याल उसका में आंसर दे दिया, कि मेरे रिष्टे कैसे हैं, मेरे किसी से कभी रिष्टे बुरे नहीं है, वैच सब्सक्राइब का परियोग या कभी किसी को कमिज़द देना, ये मेरे आचरण में नहीं है, मेरे संस्कार में नहीं है, तो जो भी वेक्टिम में से राजनीत करते हैं, विपक्ष के हों, मैं जब विरोध भी करता हूं, मेरे बड़े धुर विरोधनी है, जो भाजपा के न आसन आया 2013 के अंदर, पांच साल में ने विरोध किया, और इश्वर गवा है, मैंने उनको पांच साल चैन से सोने नहीं दिया, लेकिन मैंने उनका विरोध किया, सैध्धान्तिक विरोध किया, उनकी नीती का विरोध किया, उनकी पॉलिसी का विरोध किया, उनकी गवनेंस करना चाहिए डट के विरोध करना चाहिए यह में सीखना चाहिए जो अठल बैरिया भाजबाई जी ने जो अधारन स्थापित किया देश के अंदर ऐसा नहीं है कि उन्होंने विरोध किसे का कम किया कॉंगरेस पार्टी का डट का विरोध किया उनके भाशान आप सुनिए बोल भी बोलने पड़ते हैं विरोध करना जरूरी है लेकिन आप किसी को अटाइक करो गाली गनोज करो उस पर ऐलिगेशन लगा दो पब्लेक में उसकी बेजिती कर दो किसी नेता की तो जो कीज़र फैकता है दो चार भून तो उसके उपर आके गरेंगी तो हम सब को दिम लोगना जी किसी बात कर रहे थे आप अभी तो टाइम पड़ा है तो अभी देखने आ गया कि क्या होता है ताइम पड़ाश्तान में कैसा रहेगा इस बार दोजार पर लाव है देखिए पिछले दो चुनावों से वहाँ पे हम लोगसभा की सीट नी जीत पाए 2019 के लोगसभा चनाव हुए थे तो एक अलग वातावरन बन गया था और हमारा बॉर्डर स्टेट है तो सरत पर एक्शन हुआ उससे एक अलगतने की भावना पैदा हुई उसका जो परणाम हमने देखा लेकिन इस बार मुझे लग रहा है कि 10 साल की आंटी इंगर्मर्शी ह हुए और 25 सांचत भाजपा के जीत के गए मुझे खेदे कहते हुए कि उन्होंने परदेश के लिए कुछ नहीं किया इसलिए लोग अब थोड़ा बदलाव चाहते हैं थोड़ा चेंड चाहते हैं और हम लोगों ने जब तक कैंड़र किये हैं अच्छे और साफ चवी के ल डिस्कॉशन्स के बाद, फीडबैक देने के बाद, सर्वे भी हम कराते हैं, लोकल नेताओं चर्चा करते हैं और फिर जो जिस सीट पे सब ची उप्युक्त वेक्ति होता है इलेक्शन कोई पॉपलार्टिक कॉंटेस नहीं है, इलेक्शन समिकरण का आगे से कौन लड़ र होती है, उसको चुनाव लड़वाते हैं, और सब चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे बहुत से सीने लेटे चुनाव लड़ रहे हैं, कुछ संगधन के लिए काम कर रहे हैं, तो ये कहना गलत है, कमलनाज जी, CM Candidate थे, CM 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 थे, पर उनका बेटा sitting MP है, वो चुनाव लड़ रहे हैं, बलकि सवाल उड़ता कर उचुनाव नहीं लड़ते हैं उनके पुत्र, वो sitting member of parliament है, क्यों नहीं लड़ेंगे चुनाव लड़ेंगे चुनाव लड़ेंगे चुनाव अभी तक तो पाटी ने मुझे ऐसा नहीं कहा है, ल महाँ पर भी हम maximum seat जीत कर रहें आए, आपके निजी राए पूछना चाहरा है, निजी राए का मतला भी नहीं होता, निजी राए तो विणो जी ने बात बोली निजी राए तो बहुत कुच होती है, निजी राए पर आनीत नहीं लड़ेंगे, स्मृति रानी फिर से हैं कौन कहांसे सांसषत है किस party ने किसको कहा कि जिमेदारी दे रखिया यह तो हमारा party का मसल्हा है और यह से जिमेदारी आप चुनाव ड़ी है ना कोई ने को हम लड़ाएंगे जिसको लाइंगे को जिनका ट्राक रिकॉर्ड नहीं है, पहली बार चुनाब लड़ना चाहती है, प्रियंका गांदी जी की चर्चाए कि उनाए बरेली से शायद चुनाब लड़ सकती है, या लड़ना चाहिए, आपका क्या सुझाब होगा। हमने सुना है कि सचिन जी, CWC के बैठक में आपने ये सुझाव दिया कि नए चेहरों को मौका मिलना चाहिए, मैं तो यहीं में बोलने को तो या प्लान है सचिन पाइलेट के पास, नरेंदर मोदी को हराने का, देखिए, आप फिर वेक्टिकर जा रहे हैं, मुझे लगता है कि हम जितना जादा प्रतिबहाओं को तलाशेंगे, शिक्षित हैं, साफचवी के हैं, अच्छे वक्ता हैं, मेहनत कर्श लोग हैं, ऐसे बहुत चे नौजवान हमारे दल में हैं, उन लोगों को जब तक हम फ्रंट लाइन पर लेकर नहीं आएंगे, उनको लिडिशिप रो कर गुजरने की वो शमता नहीं है, लेकिन उनको जब तक हम प्लाइटफॉम प्रवाइड नहीं कराएंगे, तो जो मेरे हाथ में था, मेरा आजसान का अर्दक्ष था, मैंने तमाम नौजवानों को MLA के टिकेट देनी की कोशिश करी, इस बार मैंने बहुत प्रेरी करी, त दूसरे बात, जितने यंग लोगों अपने चुनाम में उताराविधान सवाम में, राजस्तान के अंदर, अधिकांश लोग जीत करा है, प्रम्कृपाल जी, सचिन जी, मेरा एक सवाल है, ये जो चुनाओ है इस बार का, परलेमेंट का, आपको लगने ही रहा है कि कांग्र कांग्रेस को ये लोग आप जो टाप लीडर्स हैं, जो माने जाते हैं, मैं आपको सिर्फ राजस्थान का नेता नहीं मानता, मैं कांग्रेस के उन तमाम नेताओं में से जिनके जनता जिनके साथ भविस देखती है पाल्टी का, तो क्या आप लोग कभी भी इस बात को क्या आपको ऐसा लगता नहीं कि रीजिनल पाल्टी आपको ब्लैकमेल कर रही है, जो रीजिनल पाल्टी मनमोहन सिंह के समय तक आपकी बैसाखी हुआ करती थी, वे रीजिनल पाल्टीया अब कांग्रेस को बैसाखी बना रही है, एक बहुत बढ़ा कारण आज कांग्रेस क जो छबी है वो कहीं लड़ती हुई नहीं दिख रही है क्या यह नहीं है आपने दो तीन सवाल करें एहला तो यह कहना गलत होगा कि कोई भी दल किसी को बैसाखी बनाता है हर पोलिटिकल पार्टी की एक ख्वाइश होती है कि अपने राजनितिक जमीन को पकड़ के रखे और इंडिया लाइन्स के जो पार्टी में जो नेगोसियेशन हो रहा है उसको ब्लैकमन नहीं कहना चाहिए क्योंकि हर रिजनल पार्टी अपने अस्तितिकल राई लट रही है और वो अपना स्पेस छोड़ना नहीं चाहती है तो हर नेगोसियेशन में गिव इंटेक होता है एक दो दलों के साथ हमारा गड़बन नहीं हो पाया उसके बहुत कारण हो सकते हैं लेकिन जहां तक आप प्योर आकलों की बात करें मैं आपसे सहमत हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी का इतने कम सांचद लोगसमा में आज से पहले कभी नहीं आया है ये बात सच है लेकिन मातर आकलों के अधार पर बोलना कि सबसे बुरा दौर है और बहुत खराब है वो मैं समझता हूँ सही नहीं होगा जब हविश को देखकर हम आशावान हो सकते हैं जब लीडर्शिप में लोगों विश्वास बन सकता है जब डाइनमिकली बहुत चीज़े बदल सकती है और मैं फिर कहना चाहता हूँ इंडिया अलाइन्स का आपने कहा कि दिख नहीं रहा अब हमारा राहूल गांदी जी की भारत जो नयायत्रा का समापन दो दिन बाद है सब इंडिया अलाइन्स के पार्टनर्स मुम्मई में आएंगे हम बहुत बड़ी रैली करने जा रहे हैं दो दिन के बाद तो आप देखिए जो बिहार में महराष्ट्र में बड़े जो राज्ये हैं वहाँ पर इंडिया अलाइन्स का गटबंदन मैं समस्ता हूँ आज बहुत आगे है एंडिये से जहां तक कॉंग्रेस की बात है यह बात सच है कि हम लोगों को पिछले 10 साल में विपक्ष में बैठे हैं हम दो चुनाव लगातार हा रहा रहे हैं लेकिन मत बूली हम लगातार दो चुनाव जीते भी थे देश बर में है और एक बात राष्ट्रे स्तर पर हमारे सब सेयोगी दल हैं मैंने का बहुत मान समान करता हूं चाहिए वो कोई भी दल के हो इंडिया लाइंस के लेकिन नैशनली राष्ट्रे लेवल पर अगर कोई प्रिटिकल पार्टी भाजपा को चनौती दे कर मात दे सकती है तो वो कॉंग्रेस ही है और इसमें बहुत सी चीजे है इसमें इतिहास है देश इत्ता बड़ा हमारा विबिन विबिन राज्य है केरल से लेके कारगिल त हमेशाद वोट ना दे रहो एक बार लेकिन ऐसा नहीं कि कॉंगेस अंजान है या कॉंगेस में उसने वोट नहीं डाला तो ऐसा नहीं कि रिकवरी होने में बहुत लंबा समय लग सकता है ठीक अभी टाइम चुनाव का है हम पूरी ताकत से लड़ेंगे और मुझे लग रह हमेशा उपर आईगे एंडिये से ये शुन जी सचिन जी से कोई सवाल पूछना जो है वो कुछ वैसी स्थिति हो जाती है कि एक पेशेंट है उसकी एक दवाई है और डॉक्टर वो दवाई नहीं दे रहा है और हम दवाई से पूछेंगी डॉक्टर आपको क्यों नहीं द है कि गांधी परिवार के इतर कॉंग्रेस के लिए बहतरीन निर्तित्व कौन हो सकता है और मुझे हमेशा अश्चर होता है कि कई बार के राउंड्स में भी आपका नाम हमेशा उसमें उपर आता है क्या कभी कॉंग्रेस के निर्तित्व के अंदर आपसे इस विशह में में पूछा गया या कॉंग्रेस के अंदर आपके जैसे चेहरे को केंद्र में प्रयोग किया जा सकता है युआ चेहरे को इसके ऊपर कभी कोई विमर्ष होता है कभी आपको लगता है कि आप उस भूमिका में कुछ न्याय कर पाएंगे यह बात मुझे पतकर ने बहुत पूछी है लेकिन मेरी पार्टी ने मैं 26 साल का था जब पहली बार कॉंगेस पार्टी ने मुझे टिकेट दिया लोग सब का मैं सांचत बना 26 साल की मूद में 31 साल के उमर में मैं केंद्र का मंद्री बना, 34 साल में मैं प्रदेश का अधर्दक्ष बन गया, 36 साल में मैं उब्बुख मंद्री बन गया मैं सारी बात इसलिए बता रहा हूं, उनको बताने के लिए कि कॉंग्रेस में सर्वे क्या बोलता लग बात है लेकिन Congress Party ने मुझको platform या अफसर देने में के कमी नहीं छोड़ी सवाल यह उठता है कि हम लोग जित्ता हमको मिल चुका है हमने Congress को क्या दिया क्या मैं Congress के दूवोट बढ़ा रहा हूँ क्या मैं Congress के हिद के लिए काम कर रहा हूँ उन्होंने का भई हम सब यहां बैठे हैं कोई मंतरी बना कोई मुखमंतरी बना कोई बहुत कुछ बना पार्टी ने बहुत कुछ दिया है हम लोग वापिस Congress को क्या दे रहा है उन्होंने का कि पचास परसंट जो पार्टी के पद है ब्लॉक जिला से लेकर राष्ट तक 50 अंडर 50 पचास पतिशत पद हम पचास साल से कम उम्र के लोगों को देंगे यह हमारा अदीवेश्म ने हमने प्रस्ताव पारित किया था उदेपूर के अंदर तो जहां तक आपने कहा कि मेरी बात आज मुझे मैं पार्टी का अखिल भारती कॉंगर्स कमिटी का महासचेव हूँ हम 10-11 लोग हैं महासचेव राष्ट में तो यह कहना कि नैशनल लेवल पर मेरा उप्योग नहीं हो रहा है बड़ा गलत होगा देश का कोई ऐसा कौना नहीं है जहां मुझे पार्टी के लिए बिजाने जाता काम करने के लिए और आज मैं एक राज्य का प्रभारी हूँ महासचेव हमारे यहां सबसे बड़ी पोस्ट होती है अद्दक्ष के बाद तो उस इतने इंपोर्टन्ट वर्किंग कमिटी में महासचे मुझे पार्टी ने बनाया है तो उसका ऐसास मुझको भी है पार्टी को भी है मसला ये है कि हम पदोंपर बैठे हैं लेकिन हम पार्टी के लिए हम kya योग्दान दे पारहे हैं इतना बड़ा ह away n अ हुझे आहूती क्या है उसके इंदर ये मुझे आत्मचिंदर करना चाहिए, मुझे भी हम सब नेताओं करना चाहिए जिन्होंने 30-40 साल से पार्टी का बहुत कुछ लिया है उन सब लोगों को आज अगर थोड़ा त्यार करना पड़े, थोड़ा बलेदान देना पड़े थोड़ी महनत और करना ही पड़े, तो यही समय है और मैं ऐसा मानता हूँ कि नेत्युत निखारने के लिए सबसी उप्युक्त समय होता है विपक्ष में रहना मैं पांच साल विपक्ष में रहा यसमन जी उससे पहले मैं केंदे मंती रहा, संसद रहा लेकिन जो राजनेतिक गहराईयां, जो जड़ें, जो लोगों से जुड़ाव विपक्ष में रहकर मुझे हासिल करने का मौका मिला, वो सत्ता में रहकर नहीं मिला और आप सब भी जानते हैं, जो आपने पहला सेट्विंट बोला था कि मेरा जो पांच साल का कारेकाल रहा, राजस्तान में, महां मैं जेल में गया, धरने दिये, परदर्शन किये, भूकरताल करी, घहराव किया, लाठी खाई, खुन पसीना बहाया उन पांच सालों में उससे लोगों उससे एक जुड़ाव बनता है, कारेकरता हूँ कि मन में आप जगे बना पाते हों, तो विपक्ष में रहकर बहुत कुछ एक नेता अपने आप के लिए हासिल कर सकता है अब पहले तो जोरदार तालिया हो जाए इसके लिए, और अब एक बहुत इंट्रिस्टिंग राउंड है सचिन जी, मैं वहाँ पर जाओंगा एक रैपिड फायर और आपको तस्वीरे दिखाओंगा, आपको सवाल के साथ एक तस्वीर को चूज करना है क्या आप लोग तयार है रैपिड फायर के लिए, जोरदार तालिया हो जाए पहले, हर सवाल पर आपको होसला बनाना है, आईए जरा, इस रैपिड फायर राउंड को शुरू करते हैं, ये देखे, अब जो मेरा पहला सवाल इस वक्त आ रहा है, सीधे, मेरा पहला सवाल ज शचन जी, जोती रादित्य सिंद्या, गुलाम नभी आजाद या अशोक चौहान, बहता राजनिता कौन? इसे कोई भी कॉंग्रेस में तो है नहीं, तो कोई अच्छा राजनिता भी नहीं है, नहीं है, सभी अच्छे हैं लेकिन जो मेरे पार्टी में नहीं, उनके बारे म ठीक है, थोड़ा महौल बनाएए थोड़ा जोरदार तालियों उस पर करिये तो, क्या आप लोग अगले सवाल के लिए तैयार हैं? तैयार हैं अगले सवाल के लिए? अवाज नहीं आरी मुझे अगला सवाल प्ले आउन करिये जरा यहां पर, हमारा अगला सवाल है बहतर प्रशासक कौन? अब यह तो कॉंग्रेस में है, अशोक, क्लियोत और भूपेश, वागेल जी दोनों बहुत अच्छे हैं दोनों बहुत अच्छे? जोरदार तालियों हो जाए जरा अगला सवाल, दिखाइए जरा, प्ले आउन करिये कॉंग्रेस का दोस्त कौन है? ममताव एनर जी या माया होती यह दोनों अगर सच्छी दोस्ती कर लें, तो हमारा गड़ बंदन का जीतना 100% तहते है अभी दोनों दोस्त नहीं है? एक आदे हैं, एक चौथाई में हैं तीक है, जोरदार तालिया हो अगले सवाल के लिए, जरा अगला अंसर प्लीज जिए आपको यह सवाल बनाता कौन है, आपके लिए मज़े बताईए तर मैं आपको मिलवाओंगा शो के बाद उनसे, दिखाईए जरा, आईए जरा अब हमारा जो अगला सवाल है वो यह है, दूर दर्शी नेता कौन है? आपकी निजी राए है देखिए मैंने, दोनों के साथ मैंने काम किया है राहूल जी अदख्स रह चुके हैं, प्रेंका जी महासचेव है और इन दोनों की जोड़ी बहुत बहतर है और इसी जोड़ी के साथ काम करना है ठीक, ओके अब अगला सवाल जरा ध्यान से देखेगा और मैं चाओंगा इसका जवाब दीजेगा और जरा जोरदार पहले तालिया हो जाए, दिखाएए जरा राजस्थान में, प्ले करिये जरा राजस्थान में कॉंग्रिस का चेहरा कौन है आज के तारीक में हम दोनों में से कोई पदेशद्दक्ष नहीं है तो जो पदेशद्दक्ष होता है, वो हम सब पदेशद्दक्ष है अगली बार चेहरा कौन? अगली बार के अगली बार देखेंगे अब इस रापिट फार राउंड का आखरी सवाल जो है अब ये पूरा देश जाना चाहता है अगली बार प्ले आउन करी हमारा अगला सवाल देश का लोगप्रिय नेता कौन? आप मेरे पूच रहे हैं? जी, मैं आप ही किराई पूच रहा है मुझे लगता है कि राहूल गानी जी एक ऐसे नेता है जो लड़ाई लड़ रहे हैं मुद्दों की और सच्चाए की वो एलेक्टेट प्राइम मिनिस्टर हैं उनका भी वे समान करता हूँ लेकिन आपने का मेरी बात करी है तो मेरी पार्टी का जुनेता है जो हमारे संगस करता है मैं तो उसी को मानूँगा ठीक है मैं आगे आता हूँ हमारे एडिटर्स हमारे साथ है राजिश जी आपका सवाल सचन जी से तो मैं थोड़ा सा दर्शकों को भी इन्वाल्व करना चाता हूँ इस सवाल में राजनीती आप बहतर जानते हैं कि अपने एड़वर्सरी को आप उसके कमियां और उसके खूबियां उससे वाकिफ हो भारती जनतापार्टी पलक जपकते ही अपने नेताओं को यहां से वहां कर देती है घर बिठा देती है बड़े बड़े गदावर नेताओं को किनारे कर देती है कहीं कोई बगावत नहीं होती है आप लोग कॉंग्रेस के लोग आप सब लोग सुन रहा है na ये जो जगडे हैं टीवी कैमरे के सामने क्यों सुल्टाते हैं क्या इनको सुल्टाना चाहिए या नहीं जवाब बीजे पहले राजनीति के जगडे अंदर कमरे के सुलजाने चाहिए जैसे कि भारती जनता पाटी करती है या कॉंग्रेसियों कोई तरह कैमरे के सामने लड़ना चाहिए बताए हाँ या ना अब मैं सचिन जी से ही सवाल लेता आपने सवाल आपसे पूछा है तो जगडे के लिए तो दो लोग ची होते हैं ना जी एक विक्ति कुछ बोले दूसरा कुछ ना बोले उसको जगडा बोलेंगे के हम लोग मैंने को जगडा नहीं किया पहली बात बगावत की वो अलग इश्व है मैं आपने जगडे की बात करी दूसरी बात भारतियंता पार्टी में आपने बड़ा प्रसंचा करी कुछ मर्दी कर जिएगा कोई उफ नहीं बोलता प्रसंचा नहीं की यह तथ बताए आपने कहा कि बड़ी खुबी है उनके अंदर कि वो बड़ा निर्णे ले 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 लिते हैं कोई कुछ बोल नहीं पाता और यह है वो है आप उनसे पूछिए जो आज उस पार्टी में बैठे काम कर रहे हैं कि दिल पे क्या बीप्ती है हमारी पार्टी में हो सकता है कोई हम लोग घ्रोध करने किसी एक निर्णे का लेकिन एक जोलंत तेमोक्राटिक पार्टी के अंदर बोलना कहना सुनना अगर वो समाप्थ हो जाएगा और सिर्फ कदमताल होगी तो वो एक अच्छा उधारन नहीं है लोगतांत्रिक पार्टी के लिए अनुशासन होना चाहिए मैं आपके बाद से 100% सहमत हूँ बड़े निर्णे लेने के लिए बड़ा दिल होना चाहिए और पार्टी का अनुशासन सब से उपर होना चाहिए सब पे लाग होना चाहिए ये अनुशासन ऐसा नहीं है कि इनके लिए उनके ना हो पहली बार लेकिन वो पार्टी का अलग काम करने का तरीका है और हमारी पार्टी का अलंग काम करने का तरीका है हीटिडिस्कॉर्शन्स होते हैं यहां तक कि जब सोनिया जी हो राहुल गांधी हो हम लोग अगर सहेंबत भोल देते हैं राहुल गांधी खुद भोलते हैं वह आप सहेंबत भी तो बोलो हम बोलते हैं टेबल पीट-पीट के बोलते हैं और यह मुझे लगता है कि एक रजनीती है उसमें जनता जेंटलमेन को प्रेफर करती है स्ट्रीट फाइटर को वाइं कांटी भी बोत क्यों हूं मैं जेंटलमेन हूं लेकिन आपने मेरा विपक्ष का रविया देखा निराजिस्तान में मैंने ऐसा फाइट किया है कि बड़े-बड़ों के सिंगास नहीं रज़ी गए थे लिखे मंतरी साइथ लेकिन के मुख्यों मंतरी साहीट नहीं पड़े सोब करना परना जाना मैं विभक्ष में जब था और जब मैं पक्ष में भी था तो इतना कलेजा मेरे में था कि जो मैंने कहा मैं इस पर अडिग रहा मैं सत्ता में रहुं तो एक बात अगली बार कैसे जाओं को पब्ले के पास अगर पर करॉप्शन मेंने स्टैंड लिया है पेपर लीग में इस टैंड लिया है और में कुछ करनी पारों सत्ना में बैटके मैं क्या मूझ लेकर जाओं कर वोट बागने के लिए तो मैंने जो बोला को छिपके तो नहीं किया ना जो आप बंदकमने में कह रहे थे आप मैंसरकों पर कहा और खुले मंट से कहा कि ये मेरा स्टैंड है और मेरे पार्टी में मुझे फक्र है कि पार्टी ने का ठीक बोल रहे हैं हमें एक्शन करना चाहिए हमने कोर्स करेक्शन किया बफ poking जे वह करेक्शन करने के बाद आग हम 70 जीत के हैं दोसों में से पहले 20 पे रह गए थे तो हमाने कुछ कहा कुछ लाया तब यहां तक क्या बताना चाहिएंगे कि आपने वो क्या कहा था आपने जो कहा था कि बड़ा आपने सोनिया जी राहुल जी के सामने एकदम च्छादी ठोक के कहा मैं अकेली की बात नहीं क क्यों होती है अगर सारे कानुन वैसी पास करने हैं बहुमत के हिसाब से डिबेट ही क्यों करने थे आपका बहुमत है आप बिल पास करा सकते हैं तो डिबेट का फाइदा क्या करने का डिबेट इसलिए करते हैं कोई एडवाईज देता है को किटिसाइज करता है कुछ आपको नहीं लगता है कि अगर जगड़ा नहीं होता तो शायद और जाद आखड़ा आगा फिर मैंने का जगड़े के लिए दो लोग ची होते हैं मैंने कभी जगड़ा नहीं किया है राहुल जी पांच साल राजस्थान में जो हुआ हम सब ने देखा वो आपके विरोत की आ राहुल गांधी जो निया यात्रा लेकर निकले हैं उसमें खास्ट और से वो जिस-जिस एरिया में जा रहे हैं असम से लेकर मध्रदेश तक वहाँ कॉंग्रेस के पुराने नेताओं की मन की आवास कॉंग्रेस पार्टी से बाहर निकल के क्यों आ रही है ये देखा गया कि SM से मध्यप्रदेश तक जहां जहां राहूल गांधी की नया यात्रा गई वहाँ कॉंग्रेस के कई बड़े और सीनियर दिगज नेताओं ने पार्टी छोड़ दी जोड़ने निकले थे और पार्टी ٹूट रही कूँँ ऐसा हूँ तो आप यह पूछ रहें कि कॉंग्रेस के नेता पार्टी क्यों छोड़ गे गए आपने यह नहीं कहा कि जो भाजपा के नेता कॉंग्रेस में भी दो आ रहे हैं हमाँ आपको धार देना चाहता हूँ कॉंग्रेस के कुछ पूर मंत्री, कुछ पूर विधायक बीजेपी में चले गए पूर कॉंग्रेस के अंदर बरतमान लोकसभा के सदस एक हर्याना के, एक राजिस्तान के हमारी पार्टी में जोइन किये हैं वो किजी को दिखा नहीं, वो मीडे में कभी आएगा नहीं पार्टी कौन छोड़के जा रहा है, आ रहा है ये हर चुनाव से पहले होता है इसमें कोई किसी को लाग लपिट करने की ज़रूत है जिसकी जहां विचारतारा फिट हो रही है या नहीं है आपने विचारतारा को अबैंटन कर दिया, अब आप अलग रास्ते पे निकल गए जिसको जो सूट करता है वो करता है प्रेशर है, क्या उनके मजबूरियां मैं नि जानता हूं, लेकिन जो जा रहा है उसका निरने है, उसका वेक्तिकर निरने हैं, और एक मोट, और उस निरने सhी है गलत है, वो जन्ता तेख रेगी और ताइम बताएगा, जहां तक हमारी पार्टी की बात है, बहुत सो लोग गए हैं, बहुत सो लोग आए हैं, इलेक्शन से पहले हर बार ऐसा होता है, इसमें कोई बहुत नई बात नहीं है, फर्ख इतना है कि जो गए हो सब पूर हैं और जो कॉंग्रेस में आए वो वरतमान सांसद हैं. आप जो दवाब की बात कर रहे हैं, तो वो एडी की बात कर रहे हैं, इसमें कोई छपानी की बात है किया, इंकम डैक्स भी है, सीबी आई पी है, एडी भी है, और बार बार बात को बोलता हूं, इस देश में लोगतंतर मजबूत इसलिए नहीं है कि हम लोग हर पांसाले कुषित किया है, यह संस्ताएं हमारे आसपास के मुलकों में मौझूद नहीं है, यह संस्ताएं कोट्स हैं, इलेक्शन कमिशन हैं, अलग-अलग कॉंस्ट्यूशन बाडी हैं, जिनका निर्मान हमारे अजादे के बाद हुआ था, और लगातारों की विश्वसनिता बनी क्योंकि उस संस्ता की विश्वसनिता है, अगर उस संस्ता की credibility खतम हो जाएगी, या उसकी विश्वसनिता पर doubt हा जाएगा, तो लोग उनके निर्ना को नहीं माना करेंगे, और मैं यहीं बोलता हूँ कि institutions को कमजोर नहीं होने देना जाना चाहिए, जो constitutional bodies हैं, और मुझे ल करकार किसी की बने, पार्टी हारे, जीते, बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन 70-75 साल में हम लोग उने उधारन प्रसूत किया है, और पूरे महधवीप में, नेपाल, बंगलादेश, यलंका, पाकिस्तान, बर्मा, आप देख लिजे, कहीं पर भी लोकतंत इतना जणे ग बॉडिस की इंडिपेंडेंस, उनकी क्रेडिबिलिटी, उनकी विश्वसनिता बना रखे जानी चाहिए, और जो प्रेशर के आब बात करने, जो मैं कर रहा था, वो स्वच राजनीती में एक अच्छा उधारन नहीं है. सचिन जी, आपने अभी एक सवाल, आपने अभी एक सवाल के जवाब में ये कहा कि ED और CBI का इस्तवाल होता है, मैं इन सबकी तरफ से एक सवाल जरूर पूछना चाहूंगा, एक सवाल है, क्या आपको ऐसा लगता है कि BJP ने आपको भी ओफर दिया, ऐसी खबरे आई, ऐस सवाल नहीं बनता है, इसका यही जवाब है, कि मैं कोई दवाब में आने वाला व्यक्ति हूँ नहीं, और मैं जहां हूँ, अपनी इच्छा से हूँ, और पच्चे साल से जहां में रहा, वहां मेरा मन रहा, और मैं जो भी करता हूं, 100% होके करता हूं, इसलिए मेरी ऍज़ना, मेरी पार्टी को मजबूत करنا, मैं सन 2002 से इसकाम को कर रहा हूँ, और जहां तक आपने दबाब की बात बोली, तो अलग-अलग, जैसे अलग-अलग ईंकर होते हैं, अलग-अलग τιी चैनल होते हैं, ऐसी आलग-अलग पार्टी, अलग-अलग निता होते हैं, सब क फितरत एक जैसे नहीं होती सचिन जी, आपको offer क्या आया, ये बताईए मुझे offer आया कि आप एक गंटे का show करेंगे मैंने का मैं आपसे खुला संवाद करनूगा मैं बीजेभी की बात कर रहा हूँ ऐसा कोई ना तो मेरे को offer आया अगर आपने कोई ऐसे जानस पताल कर लिए, मुझे बता दीजे और politics में कोई क्या कहता है, कोई क्या चर्चा करता है, क्या वाट्साप चलाता है उसे रानिती नहीं होती जो हम कहते और करते हैं, उसको जनता देखती गलत भी हूँ, आपने बोला था कि आप से पूछा गया था कि क्या कोई आपको ओफर आया तो आपने का सचिन Tindulkar को फोन किया वगया मुझे नहीं फोन किया गया कॉंग्रेस और गटबंदन के नेताओं की बयान-बाजी का कितना नुकसान होता है कोई सनातन धर्म के खिलाब बोल देता है कोई मोधी के परिवार पर हमला कर देता है मैं तो हमेशा मानता हूँ कि बयान संतुलित होने चाहिए और वेक्टिकत में होने चाहिए और जो भी वेक्टिए ऐसी बात बोलता है जिसे किसी और की भावना अगर उसको ठेस पहुंचती है मैं उसको सही नहीं मानता हूँ कोई भी हो इसलिए हमेशा हमारी पार्टी ने अधिकांच हम लोग जो बात करते हैं वो पब्लिक इशूस के बात करते हैं यह तक आपने कहा कि एक दल ने ऐसा स्टेट्मेंट दिया कंटिनुटी में सवाल है कि पिछले कई दिनों से कॉंग्रिस की छवी बनाने की कोशिश की गई कि कॉंग्रिस राम विरोधी है क्या आपको लगता है कि अगर आपके नेता, प्राण, प्रतिष्ठा कारक्रम में चले जाते तो इस छवी से बचा जा सकता था इस छवी कौन बनाता है और छवी बनाने का अधिकार किसको है खासकर व्यक्तिकत भावनाओं को मैं किस धर्म को फॉलो करता हूँ मैं किस की पूजा करता हूँ कब रत रखता हूँ, किस का बजन करता हूँ ये मेरा निजी मामला है और मुझे लगता है कि एक कारिक्रम को इतना पॉलिडिसाइज करने की कोशिश की गई कि जिन चार-पांच ज़ार लोगों को नियोता मिला क्या वो हिंदू थे, बाकि 120 कोड़ लोग हिंदू नहीं है तो किसी की धार्मिक भावनाओं को चुनौती देना या बार-बार प्रूफ मांगना या उसको बोलना आप यहां गए तो आप आस्तिक, यहां नहीं गए तो नास्तिक, यह कहां की राज नीती है मैंने ये सवाल अमेट शादी से पूछा था जो आपने अभी जिसका जिक्र किया कि ये पार्टी का कारिक्रम था तो उन्होंने कहा कि ना तो वहाँ पर कोई बीजेपी का नेता था ना वो खुद वहाँ पर थे मैं इतना कहना चाह रहा हूं कि राम मंदेज का निर्मान जो अयुद्धा में हुआ वो सुप्रीम कोट की सेवन मेंबर बेंच के निर्ने के बाद रुआ था उसमें हर पक्षने दलील रखी और सुप्रीम कोट का जो अन्तिम निर्ने था उसको सहर्ष हम लोगों इसका स्वागत किया और एक भवे मंदेज निर्मान का रास्ता खुल गया सब पूरे देश में लोग इस बात को अच्छा मानते हैं खुशी मानते हैं इसमें कोई दोराएनी है कोट के आदेश के बाद अब उस कोट के आदेश का श्रे को लेना चाहता है कोई वेक्ति को दल कोई सरकार तो मस गलत माननों पहली बात दूसरी बात अगर प्रांट-प मैं तो कबरिश पे दा पाता तो यह जो छटनी करना कि एक बुलाना नहीं बुलाना यह अधिकार किसके पास है किसने देरख खाये मंदिर है हम सब जा सकते हैं मैं भी जाओंगा जब मेरा मन करेगा सौ बार जाओंगा लेकिन उस दिन जाना है उसके नियोते पर जाएंगे जब मर जी जाओं आपको क्यों बताओं मैं और राहूल गांदी कब जाएंगे वाप अरे बई मैं कह रहा हूँ मंदिर में जाकर अपॉर्डमेंट तो लेना पड़ता किसी को मैं कल वेशन देवी जा रहा हूं मेरी इच्छा है मेरी आस्ता है मेरा मन है इसमें इसमें अतियासिक बिरोजगार या देश के अंदर है और आक्डों पर चुनाव लड़ना चाहिए ना सिरफ भाशों पर चुनाव लड़ा जाता है मिरो जी जो सवाल है थोड़े लीक से अटके है दिखिए कभी-कभी राजदीती में जो प्रतिदुन्दी होता है उससे भी मोहब की तरफ तो सब नए नवेले छे रहे हैं और किसी के पास वा सुंद्राजी वाली वो ग्रेविटास जिसको बोलते हैं वजन नहीं है एक तो यह और दूसरा अभी आपसे इतने सवाल बगवान श्री राम पर पूछे गए और मेरा व्यक्तिकत ये परसेप्शन है कि भारती जन्तापादी एक सताया पे चुनाव उस तरह लड रही है, जिस तरह चुनाव एंटी यार लड़ते थे हैं यांडी एलडरते थे दैने फिर्मों में जो नहोंते रोल अदा किये होते थे हमारे इस्ट देहों के उस तरज पर वो एलेक्शन लड़ते थे तो भारती जंता पार्टी काफी हद तक उस तरज पर ना सिर्फ नॉर्थ में पर साउथ में भी लड़ रही है उसका जवाब आप लोगों के पास क्या है राम वर्सिस दे कॉंग्रेस पार्टी इसका क्या जवाब है बड़ा गलत है नोबडी जगेंस राम पहली बात पॉसिबल ही नहीं है हम लोग विरोध किसका कर रहे है हम दस साल की गवर्नेंस का कर रहे है हम विरोध ये कह रहे है कि आपने कहा था कि आप किसान की आमनी दुगनी करेंगे नहीं कर पाए इसका विरोध मैं करता हूँ आपने का हर साल द सम्यधान अलग है, धार्मिक भावना अलग होती है इनसाना की, उन दोनें को अलग रखना चाहिए. और चुनाव लड़ा जाना चाहिए पर्फारमंस के ऊपर ना, दस साल में जो पर्फारमंस है, बहुत सारे सरकारी इस्टियार में देखता हूँ, हमने ये कर दिया, हमने व अबादी के पास 45% देश की संपत्ती है तो इतनी खाई बढ़ गई है गाओं शहर की अमीर गरीब की उसकी चिंता हम लोगों को होती है और ये देश के लिए अच्छा संकेत नहीं है अगर इतनी जादा डिस्पारिटी होती है अमीर गरीब के अंदर और आज किसान पर जो हा जब काले कारण विड्रो किये थे तब एक कहा था कि हम लेकर आएंगे MSP पर लो नहीं बना अभी तक तो बादा खिलाफ ही हुई है पहुछ जुम्ले दिये गए हैं अब मैं तो बंद्रा लाग पंद्रा लाग आते के तो बात ही निगता हुआ है वह सुंद्रा अजी पर मुकाबला होता है तो प्रति दुन्जिता होती है तो एक मजबूत विक्ति के साथ होनी चाहिए लेकिन BGP के मुखमंत्री है अभी नहीं बने हैं देखते हूं कैसा काम करते हैं फिलाल तो उनका मामला जम नहीं रहा है राजिस्तान के अंदर लोग अलड़ी तंग आ चु आधे समरताइ आधे मदाता बोज बन के नहीं रहाना चाहिए मन मार के जवर जस्ती नखून गाड के खीचके बैठे रहो वह चड़े रहो पड़े रहो वो उसका को मज़ा नहीं उसमें कोई चाम नहीं है यह किसी को मैसेज दे रहे हैं कि आप नहीं मैं तून का जवाब पढ़ते हैं, उनके बारे में जानकारियां कम आपाती है। पैदल चलें इस देश में, करला से कश्मीर तर, लाखों लोगों से मिले हैं, और जितनी मेहनत के साथ लोगों से जुड़ाव करने की कोशिश कर रहे हैं, शायद और आजने तर नहीं कर पाएंगे। चीजे पढ़ने का शौक है। कुछ नहीं कुछ नहीं डालना है। अब ये कोर्ट ने ओडर कर दिया कि इलेक्टरल बॉंड्स इल्लीगल हैं, उसके विस्तारेट डेटा दो, एस बिया मना कर रहा है, वो चप गया है, अब वो महां डाउट करने के लिए किसी को औरेश्ट कर लो, किसी का अफा उड़ा दो, ये कब तक चलेगा। लेकिन ये इस प्रकार की अफाओं पर हमें जारत ध्यान देना नहीं चाहिए। ये इस बिए आप लोग ले जाएंगे आप लोगे आप मैं आपके बाद से सेमत वही हूँ क्योंकि चुनाब में पहले से मान के चलना कि फ़ला पार्टी जीच जाएगी, ऐसा नहीं, उपिनेन पोल कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन क्या माहूल बनता है, क्या उपिनेन पोल आज से पहले गलत नहीं आए हैं, सेंकड़ों बार उपिनेन पोल गलत आए हैं, अलाइंस हमारा बहुत स्टॉंग है, और अलाइंस का जो केमिस्ट्री है, उसका जो इफेक्ट और आउटकम होगा, उसको हम नहीं कह सकते हैं अभी, मैंना फिर का आप उननिस में, इंडिया पूरे देश में, तो चुनाव मैं समझता हूँ कांटे का रहेगा और हम जीतने की उमीद करते हैं, यहां ता कॉंग्रेस की बात है, अपने आपको रिइवेंट करना, ब्लॉक पंचायत लेवल तक लोगों को अपने साथ जोड़ना, और जो जनता चाहती है, जो आइडिय क्या तयार करें, पांच साल हम लोगों क्या देंगे, जुमले जूटे वादे नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एक्चुली हम लोग कैसे कर सकते हैं, वो एक सस्टेनेबल अजेंडा जनता के बीर जाना है, और मैं समझता हूँ, वो सबसे बड़ी प्रात्मे के तक कॉंगेस पा क्यारियां शुरू हो जाती है, अभी भी बीजेपी की तरफ से लगभख 50% जो उमीदवार हैं उनके घोशित हो चुके हैं, ये चीज़े आपकी यानि कॉंग्रेस पार्टी या विपक्ष की बाकी पार्टियों में क्यो देखने को नहीं मिल रही है, ये जानते हुए भी क कि अब चुनाओं की लडाई इस युद्धिस्तर पर होगी, क्या आप अपने उस पारंपरिक रणीती और धर्रे को ही अपनाना चाहते हैं, या फिर आपको ये समझना है कि नहीं अब इस स्ट्रेटीजी पर आना पड़ेगा हमको, इस वार्फरेंट पर आना पड़ेगा ह हैं, पुरा होमवर्क, फीडबैक, अनालेसिस, सर्वेज, वो हम सब के पास हैं, जो इंस्ट्रुमेंट्स कोई प्रोटिकल पार्टी यूज़ कर सकती हैं, हम भी उस करते हैं, ऐसा नहीं नहीं करते हैं, वो बखान जादा करते हैं, उनके मार्किन बहुत बढ़िया है, उन अख़वार, वाटसाइब, टीवी, बनलब कुछ छोड़ते नहीं हैं, रेडियो सब जगे लगाते हैं, को कि पैसा उनके पास है, जो डोनेशन आ रही हैं, 95% पैसा देश में जो डोनेशन हुआ है, बॉन्ड्स में, वो एक पार्टी को गया है, तो उस पैसे का, कहीं तो सचिन जी, अब इस शो में एक हमारा लास टाउंड है, जो की सबसे इंट्रस्टिंग राउंड है, यह एक और रापिड फायर है, लेकिन आपको डिसकमफर्ट नहीं करेगा, आपको इंट्रस्टिंग लगेगा, क्या आप सब लोग तयार हैं इसके लिए, पहले जोरदार तालिया हो जाए इस रापिड फायर के लिए, अब सचिन जी, इसमें बस एक छोटा सा ये है कि यह आपके पास प्ले कार्ड है, येस और नो, सामने कैमरा आप क्या लगा हुआ है, आपको अगर पास करना है तो आप इसको स्ट्रेट कर सकतें, मैं वहाँ पर जाओंगा और सीधे आईए, पहला सवाल दिखाए ज़रा, सचन जी, पहला सवाल है, अर्विन केजरिवाल इमांदार नेता है, भई, इमांदार नेता क्यों नहीं है, येस कर दी जाब, येस कर दी जे, ओके, दूसरा सवाल, प्ले करिए ज़रा, दूसरा सवाल है, प्ले करिए, कॉंग् तीसरा सवाल, प्ले करिए, संदेश खाली की घटना के लिए ममता सरकार जिम्मिदार हैं, येस या नो सर, पास, ओडियन्स ज़रा जोरदार, तालिया में कमी आ रही है, ओके, अगला सवाल, दिखाईए ज़रा, इंडिया गठवंदन के गठन में देरी हुई, नो, एक और पार्टी में RSS के एजेंट मौजूद हैं, ये राहूल जी ने बोला था, आब इगरी करते हैं इससे, येस, ओके, नेक्स सवाल, जोरदार तालिया हो जाए ज़रा, अब अगला सवाल, प्ले करिए ज़रा, हमारा अगला सवाल है, सचिन पाइलेट ने अशोग गेलोद को म ये सब लोग जानना चाहते हैं, मेरा एक लास सवाल इस और आपको एक बार फिर से और उठाना पड़ेगा, जोरदार तालिया हो जाए प्लीज एक बार, अगला सवाल, प्ले करिए ज़रा, सचिन पाइलेट हमेशा कॉंग्रिस के साथ रहेंगे, ये रिकॉर्ड हो चुका आए, सचिन जी, थाइक यू सो मच, सचिन जी का बहुत-बहुत जोरदार तालियों से, आपका बहुत आभार, थाइक यू बही मच, सचिन जी, थाइक यू सो मच, रिकूट जी